नमस्कार, capital TV का प्राइम टाइम शो देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। Bangladesh में हिंसा की आग थमने का नाम नहीं ले रही। नई सरकार का गठन भी हो चुका है, पर इसके बावजूद तनाव की स्थिति वहां बनी हुई है। हिंसा के चलते ही पूर्व पीएम Sheikh Hasina ने भी अपना देश छोड़ दिया था। Sheikh Hasina ने बड़ा खुलासा करते हुए अपनी सरकार के गिरने के पीछे अमेरिका का हाथ बताया था, पर अब Bangladesh में तख्ता पलट में अमेरिका का हाथ होने के आरोपों पर व्हाइट हाउस की प्रेस सचिव करीन जीन पियरे ने सफाई दी है। उन्होंने सभी आरोपों को खारिज करते हुए कहा कि अमेरिका का Bangladesh के सत्ता परिवर्तन में कोई रोल नहीं है। इस तरह की बातें सिर्फ एक अफवाह है। पियरे ने यह भी कहा कि Bangladesh के लोगों को ही सरकार का भविष्य तय करना चाहिए। तो क्या वाकई में तख्ता पलट के पीछे अमेरिका का हाथ नहीं था, और अगर था तो आखिर क्यों अमेरिका इस बड़े आरोप से किनारा कर रही है? आज इसी पे चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
Sheikh Hasina ने कई सारे आरोप लगाए थे, लेकिन अब अमेरिका ये कह रहा है कि नहीं, हम इसमें हमारा कोई हाथ नहीं है। किस पे भरोसा किया जाए?
देखिए, कोई चोर कहता है कि हमने चोरी की है? सब कहता है कि नहीं, हमने तो चोरी नहीं की है, मैं बड़ा ईमानदार हूं, कट्टर ईमानदार हूं। कोई घोटालेबाज कहता है? नहीं। ये लोग कहते कि नहीं, हम तो सत्य और अहिंसा के रास्ते पर चलने वाले लोग हैं, हम तो भगत सिंह के चेले हैं। देखिए, हिंदुस्तान में भी ऐसे लोग। अब सवाल यह है कि अमेरिका को क्यों कटघरे पर लगाया जा रहा है? तो यह समझ में आएगा कि आरोप किस तरीके का है और वहां जो कुछ भी गतिविधियां हुई हैं और वहां जिन लोगों को आगे बढ़ाया गया है उनके रिश्ते किससे हैं। बहुत ही सिंपल है। हिंदुस्तान ने पाकिस्तान से अलग करके Bangladesh बनवाया तो अपने दोस्त शेख मुजीबुर रहमान को वहां का प्रधानमंत्री बनाया। देखिए, उथल पुथल होता है नेपाल के अंदर में, चाइना का रोल होता है तो वहां पे चाइना को समर्थित करने वाले ये माओवादी वहां पे बन जाते हैं, जैसे ओली साहब भी बने हुए हैं। और वहां इन्फ्लुएंस करने में हिंदुस्तान कामयाब हो जाता है तो वो ऐसे लोग बन जाते हैं जो हिंदुस्तान से अच्छे रिश्ते होते हैं। ये तो सिंपल सी कहानी है। तो अमेरिका सच बोल रहा है या झूठ बोल रहा है ये जानना है तो ये जो वायलेंस है उसका चरित्र और उसके बाद क्या हो रहा है उसको समझना है। Sheikh Hasina ने क्या आरोप लगाया, उसमें क्या क्या सच्चाई है, इस पॉइंट को मैं थोड़ी देर के बाद डील करूंगा कि जो तमाम आरोप लगाए हैं, क्यों ये आरोप बिल्कुल सही है। पहली चीज, आप तो हर जगह दुनिया में कहीं इस तरह का अपहीवल होता है, हिंसा भड़कती है, सत्ता परिवर्तन होता है, तो आप कहते हो कि वे नजर रखे हुए हैं। हिंदुस्तान में एक लिंचिंग हो जाती है, व्हाइट हाउस की तरफ से आ जाता है कि देखिए माइनॉरिटीज की वहां पे सुरक्षा होनी चाहिए, हैं? और एक डकैत को हम लोग जेल के अंदर डालते हैं तो वो पूछने लग जाते हैं कि भाई किसी इलेक्टेड चीफ मिनिस्टर को क्यों आपने डाल दिया? भाई कोर्ट डाल रहा है, आप जो है यहां पे डेमोक्रेसी के ऊपर जो है पूरी दुनिया में ज्ञान देने लगते हो। या अंधे हो गए थे ये लोग, दिख नहीं रहा था कि टेलीविजन पे खबर नहीं देख रहे थे ये लोग कि वहां पे चर्चेस के ऊपर, मंदिरों के ऊपर, माइनॉरिटीज के ऊपर हमला हो रहा है, आगजनी हो रही है। आपने क्यों नहीं मना किया?
लेकिन अब स्टेटमेंट आया है कि हिंदुओं पर नजर रखेंगे।
भाई अब तो बहुत कुछ आएगा, अब तो जब आप पूरी दुनिया के सामने एक्सपोज हो गए, अब तो आएगा ही, पहले ही दिन क्यों नहीं आया? तो आप वेट एंड वॉच कर रहे थे कि आपके लोग सही सही तरीके से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। वन। नंबर टू, आप तो डेमोक्रेसी के प्रवर्तक हैं, ये आर्मी के हाथ में कमांड कैसे चला गया? और आप अमेरिका वाले सबसे पहले लोग थे जिन्होंने कहा कि वो वहां पे बनने वाले इंटरिम गवर्नमेंट का स्वागत करते हैं। भाई आर्मी रूल का स्वागत करोगे, डेमोक्रेसी की बात करोगे? पब्लिक बेवकूफ है, दुनिया बेवकूफ है। नंबर थ्री, आपने वो जो ढांचा बना है उस ढांचा में कौन लोग हैं? तो प्रोफेसर यूनुस जो है वो क्या है, वो है कौन? क्यों वो बांग्लादेश छोड़ के बाहर रह रहे थे? कोई बताएगा? भाई अमेरिका वालों से ही पूछना चाहिए कि वहां पे जो बाइडेन सरकार है, उसकी जो डेमोक्रेटिक पार्टी है, उसके पुराने प्रेसिडेंट के साथ इनके क्या रिश्ते हैं, क्लिंटन के साथ क्या रिश्ता है प्रोफेसर यूनुस का? क्यों बार बार हिलरी क्लिंटन Sheikh Hasina के ऊपर यह दबाव देती रही कि इनके ऊपर जो भ्रष्टाचार के केसेस है वापस ले लो, इनको फ्री रन दो? ये कोई छुपी हुई बात है? वो अमेरिका का व्यक्ति है, वो सीआईए एजेंट की तरह वो काम करता है, ये पूरी दुनिया जानती है। ये सीआईए का एसेट है वो।
क्यों? क्योंकि रिपोर्ट तो ये भी आ रही है हर जगह, और कोई हिंदुस्तान नहीं, यूरोप में छप रहा है कि किस तरह से प्रोफेसर साहब को नोबेल प्राइज दिलाने के लिए क्लिंटन एडमिनिस्ट्रेशन ने लॉबी की थी। ये तो तुम्हारा आदमी है। इतनी बड़ी घटना घट जाएगी, आर्मी कोलैप्स हो जाएगा, सुप्रीम कोर्ट कोलैप्स हो जाए, पार्लियामेंट कोलैप्स हो जाए, और वो तानाशाह है, ऐसा हो सकता है क्या? ऐसा हो सकता है? अनटिल अनलेस कोई एक्सटर्नल फोर्स जब तक काम नहीं करता तब तक इस तरह की चीजें नहीं होती। और जब ये हुआ है और उसके बाद हर जगह अमेरिकन लॉबी के लोग वहां पे अहम पोजीशन पे, पे विराजमान हो रहे हैं, तो क्या कहा जाएगा? भाई चाइना करेगा। और अगर चाइना या किसी और का हाथ होता तो वहां तो कम्युनिस्ट पार्टी के लीडर को भी काट रहे हैं लोग। क्यों काट रहे हो? क्यों काट रहे हो? किसके इशारे पे हो रहा है? अब ये जो अमेरिका का जो हर जगह फुटप्रिंट नजर आ रहा है वो इसलिए क्योंकि इन्होंने, ये अमेरिका का तरीका है कि आप किसी देश की सरकार से आप प्रसन्न नहीं है, आपका मनमुटाव चल रहा है, उस सरकार को आप हटाते हो, अपने मनपसंद लोगों को बिठाते हो, चाहे वो आर्मी का हो, सिविल सोसाइटी का हो, इधर का हो, जो बिक गया अमेरिका के सामने वो सत्ता पा लिया। यही बात तो वो कह रही थी Sheikh Hasina कि मैं तो बड़े आराम से बन रही थी, बड़े आराम से मैं बनी रहती प्रधानमंत्री अगर हमने सेंट मार्टिन आइलैंड के ऊपर कॉम्प्रोमाइज कर लिया होता। कौन कर रहा है ये सब? हम लोग पहले दिन से कह रहे हैं कि इसमें बाकायदा सीआईए का एक फुटप्रिंट नजर आ रहा है। डोनाल्ड की लू जो साउथ एशियन एरिया के इंचार्ज हैं, he is the key person. जो व्हाइट मैन के एक व्हाइट मैन ने हमें प्रेशराइज किया कि सेंट मार्टिन दे दो और हम तुम्हारी मदद करेंगे चुनाव जीतने में भी, और हम तुम्हारी मदद करेंगे स्मूथली सरकार को चलाने में भी। तो ये व्हाइट मैन कोई और नहीं, ये अमेरिका के साउथ एशिया का इंचार्ज डोनाल्ड की लू है। ये आदमी का नाम इसलिए भी याद रखना जरूरी है क्योंकि इसी का नाम इमरान खान भी ले रहे थे। इमरान खान को हटाया गया तो इमरान खान क्या कर रहे थे कि अमेरिका मेरे हटाने के पीछे अमेरिका की साजिश है। एक चिट्ठी की बात कर रहे थे, निगोशिएशन की बात हो रही थी। कौन कर रहा था? इसी डोनाल्ड के की लू के बारे में इमरान खान ने कहा, क्योंकि रिश्ते खराब हो गए, भाई तुम वहां क्यों गए, तुम मॉस्को क्यों चले गए, तुम रूस के साथ क्यों रिश्ते। आप ये समझिए कि मोदी सरकार किस प्रेशर में काम करती है। Sheikh Hasina चाइना जाती है, लौट के आती है, यहां पे कू हो जाता है, भाई क्यों गई तुम चाइना?
वो रूस चला जाता है तो उसको हटाने की कोशिश की जाती है। अब ऐसे माहौल में प्रधानमंत्री मोदी किस तरह के दबाव के अंदर काम कर रहे हैं, ये हिंदुस्तान के लोगों को सैल्यूट करना चाहिए इस आदमी को। इमरान खान के लोग कहे, इमरान खान ने कहा कि भाई मैं मैं रूस में गलत समय पे पहुंच गया, अमेरिका वाले नाराज हुए, मुझे हटा दिया। यही बात तो वो भी कह रहे हैं, उठा के आपने जेल में डाल दिया। और तमाम अमेरिका के चट्टे बट्टे जो हैं, जो आर्मी में हैं, और वहां पे इन लोगों ने बाकायदा कॉम्प्रोमाइज कर लिया कि भाई जैसे बोलोगे वैसे करेंगे। पाकिस्तान की हालत देख लीजिए और बांग्लादेश की हालत देख लीजिए।
लेकिन अब इस बीच जो सबसे बड़ा सवाल खड़ा हो रहा है कि Sheikh Hasina का अगला स्टैंड क्या होगा। वो बार-बार कह रही हैं कि वो वापस जाएंगी, उनके बेटे का भी बयान आया है, क्या करेंगी अब Sheikh Hasina?
देखिए, अभी तो खैर शुरुआत हुई है। एक बात समझ लीजिए कि इमरान खान को आपने जेल में डाल दिया, इमरान खान के लोग खत्म हो गए क्या पाकिस्तान से? आपने बैन, आपको बैन करना पड़ा कि इमरान खान की पॉलिटिकल पार्टी को बैन कर दिया आपने, चुनाव नहीं लड़ने दिया। ये डेमोक्रेसी की बात करेंगे या अमेरिका वाले तमाशा करते हैं ये लोग? तो वो तो लोग तो उनके साथ ही है भाई। कितने 20 लाख 30 लाख लोग आए होंगे, 20 लाख 30 लाख करोड़ों, 16-17 करोड़ जो है पॉपुलेशन है, उसमें 20 लाख लोग निकले, उससे ज्यादा नहीं निकले। और आपने आर्मी के साथ उधर उधर करके आपने वहां पे, तो इसका मतलब क्या हुआ? Sheikh Hasina के समर्थक अभी भी है वहां पे जिंदा। और वहां पे अगर चुनाव नहीं हो, इंडिया तो ये कहे, देखिए इंडियन डिप्लोमेसी भी इसमें काम कर रहा है। अभी देखिए सारे हिंदू सड़क पे आ गए, धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। इंडिया ने साफ साफ चेतावनी दे दी है कि ये सब बंद कीजिए आप, और वहां पे जल्द से जल्द चुनाव हो। और चुनाव जैसे ही इसकी घोषणा होगी, Sheikh Hasina जाएगी वापस, जाना भी चाहिए। शुरू में वो भाग आई, उनका बेटा पता नहीं क्या ड्रग व्रग लेता है, पता नहीं क्या है, बेवकूफों की तरह शुरुआत के 3-4 दिनों में स्टेटमेंट देता रहा कि अब हमारे परिवार का कोई शख्स आएगा नहीं वापस, में हम लोग नहीं जाएंगे, Sheikh Hasina कभी वापस नहीं। भाई तुमको अमेरिका में रहना है, तुमको असाइलम में बाहर रहना है, तुमको ड्रग्स पीना है, तुमको अय्याशी करनी है तो तुम करो। आपने क्या किया इस तरह के सिग्नल्स देकर के अवामी लीग के कार्यकर्ताओं को, उसके समर्थकों को, और जो यहां हिंसा हो रही है उसके खिलाफ खड़े लोगों को, उसके मनोबल को तुमने तोड़ दिया। अब जब धीरे धीरे सेटल हुआ है तो Sheikh Hasina का जो बयान आया है उससे बांग्लादेश के अंदर बवाल मचा हुआ है। एक ऑडियो वायरल हो रहा है, वो ऑडियो एक मीटिंग का है। मीटिंग जो है वो 24 जून, अभी नहीं, 24 जून को ही ऑल पार्टी मीटिंग की गई थी। 14 पॉलिटिकल पार्टीज, प्राइम मिनिस्टर वो गण भवन कहते हैं उसको, वहां पे उनकी मौजूदगी में Sheikh Hasina ने कहा था कि देखिए हमारे पास बहुत दबाव आ रहा है, अमेरिका वाले सेंट मार्टिन मांग रहे हैं। ये, ये सारी चीजें अब सामने आ रही हैं। और उनका ये जो अपील छात्रों से कि छात्रों को हमने रजाकार नहीं कहा, ये प्रोपेगेंडा हुआ सोशल में। आरो मैं आपको बताऊं क्यों अमेरिका का इम्प्रिंट है। ये जितना सोशल मीडिया में बवाल मचा, ये कोई बांग्लादेश से नहीं ऑपरेट हो रहा था, सब विदेश से, सब विदेश से छात्रों को भड़काया गया। आप आगजनी करना शुरू कर देंगे। Sheikh Hasina ने रिजर्वेशन के डिमांड को खत्म किया, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नहीं 30% नहीं होगा किसी भी चीज में, किसी के कोई रिजर्वेशन। रिजर्वेशन की बात आपकी मान ली गई, फिर सत्ता हटाओ। भाई सत्ता तक बात क्यों आई? तो there were people who were playing dirty games. चीन इसमें इन्वॉल्व कितना है नहीं है। और मैं आपको एक बात और बता दूं कि जिन लोगों के साथ मिलके ये अमेरिका हमेशा अपना गलत दोस्त ढूंढते हैं कि जो जमात वालों के साथ इन्होंने हाथ मिलाया है, इनके रिश्ते चीन के साथ, पाकिस्तान के साथ ज्यादा हैं। कल अमेरिका को अपने इस पूरे ऑपरेशन के ऊपर बहुत पछताना पड़ेगा।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो कुछ दिन पहले Sheikh Hasina ने आरोप लगाया था कि अमेरिका ने उनसे सेंट मार्टिन द्वीप मांगा था, जिसे ना देने पर उन्हें सत्ता गंवानी पड़ी। पूर्व पीएम ने यह भी कहा था कि अमेरिका इस आइलैंड के जरिए बंगाल की खाड़ी में अपना वर्चस्व स्थापित करना चाहता था, पर अमेरिका ने इन सारे आरोपों को खारिज कर दिया है। पर इसकी सच्चाई क्या है अब आप अच्छे से समझ गए होंगे। तो इस पर आप अपनी राय कमेंट कर लिखे। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।